Hello friends, welcome to my channel all things gardening. ये कलरफुल सैकुलेंट जैली बीन है जो कि सीडम फैमिली से है। हमारे नॉर्थ इंडियन क्लाइमेट में सेकुलेंट्स को गर्मियों में बचा के रखना बड़ा मुश्किल काम है। हमारे नॉर्थ इंडियन क्लाइमेट में गर्मियों में सैकुलेंट को बचाना एक टफ काम है। हम कुछ बातों का ख्याल रखें तो हम इन्हें सिर्फ बचा ही नहीं सकते, बल्कि ये अच्छी ग्रोथ करेंगे। मैं आपको आज पाँच पॉइंट बताऊंगी जिन्हें, जिनका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। सैकुलेंट के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट टिप है वाटरिंग। कितना पानी डालें कि सैकुलेंट हेल्दी रहे। सर्दियों में आप कितना भी पानी डालें प्लांट कभी ख़राब नहीं होता, उस चीज़ का कोई डर नहीं होता। लेकिन गर्मियों में हमें प्लांट में पानी सोच समझ के देना है। चाहे कितनी भी गर्मी हो, डेली पानी नहीं देना है। एक दिन या दो दिन आप कहाँ पे प्लांट रखा है पे डिपेंड करता है, पानी देना है। ये ड्राउट टॉलरेंट प्लांट है। आप एक महीने तक पानी डालना भूल जाएंगे तो भी वो हेल्दी रहेगा, मरेगा नहीं। दूसरा पॉइंट है आपने किस जगह पर प्लांट को रखा है। हमेशा किसी बंद जगह में रखने के बजाय एक सैकुलेंट प्लांट को खुली हवादार जगह में रखना चाहिए, जहां पर उसकी जड़ें और पत्तों को हवा मिलती रहे। आप देख रहे हैं ये मेरे प्लांट्स हैं, ये सब खुली छत में रखे हुए हैं जहां इन्हें पूरे दिन भर की धूप मिलती है। तीसरा पॉइंट सनलाइट ही है। मैंने इनको पूरे दिन की धूप में रखा हुआ है। अगर इन्हें छाया में रखते हैं तो ये लंबे हो जाते हैं और बहुत ही डेलिकेट हो जाते हैं, जिससे ये जल्दी गल के मर जाते हैं। इसलिए इन्हें खुली जगह में तेज़ धूप में रखना है। चौथा पॉइंट है प्रूनिंग। इनकी प्रूनिंग टाइम टाइम पे होनी चाहिए। आप देख रहे हैं मेरा प्लांट ज़्यादा लेंदी नहीं है क्योंकि मैं इसकी प्रूनिंग करती रहती हूँ। जब हम प्रूनिंग करते हैं तो ये प्लांट हेल्दी बना रहता है और इसमें नए बेबीज़ निकलते हैं और ये घना हो जाता है। धूप में रखने से कितना कलरफुल हो जाता है सैकुलेंट। आप देखिए, अगर आप पानी रोक लेते हैं इसका और इसको धूप में रखते हैं तो इसका कलर कितना खूबसूरत हो जाता है। जो ग्रीन वाला सैकुलेंट है वो छाया में रखा हुआ है। मई के महीने में मैंने पूरे दिन की धूप में इन प्लांट्स को रखा हुआ है। जब हम ऊपर से ब्रांचेज को कट करते हैं तो नीचे वाले ब्रांचेज के लिए खुली हवादार हवा मिलती है उन्हें और सनलाइट भी मिलती है, इसलिए इन्हें कट करना बहुत ज़रूरी होता है। अब अगला इम्पॉर्टेंट पॉइंट है इसकी सॉइल। इसके सॉइल मीडिया में बजरी, धान की भूसी, sand, wood bark, chips, charcoal और कंपोस्ट को मिलाकर बनाना पड़ता है। इससे सॉइल वेल ड्रेनिंग रहती है और साथ में एरी भी रहती है। सैकुलेंट की रूट्स को अगर एयर न मिले तो वो गल जाते हैं। ये ध्यान रखना है कि गर्मियों में नए पौधे नहीं बनाने चाहिए और प्लांट को रिपोर्ट भी नहीं करना चाहिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलती हूँ आपसे दूसरे वीडियो में।